हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में बच्चों हम नाउन्स के बारे में पढ़ेंगे। नाउन्स जैसे कि हम पिछली क्लासेस में भी पढ़ चुके हैं कि किसी भी पर्सन, प्लेस, एनिमल या किसी चीज़ के नाम को हम नाउन बोलते हैं। जैसे कि कोई भी व्यक्ति है, जैसे कोई भी डॉक्टर है, टीचर है, कोई भी एनिमल जैसे कि शेर, मच्छर, डियर, जिराफ, या कोई भी जगह है जैसे गार्डन है, स्कूल है, टीचर आइलैंड है, कोई भी चीज़ जो हम अपने आसपास देखते हैं, हर एक चीज़ का कुछ ना कुछ नाम होता है जिसको कि हम नाउन बोलते हैं। तो बच्चों अब हम एक बार पहले पिछली क्लास में पढ़े हुए चीज़ को रिवाइज़ करते हैं कि नाउन क्या होते हैं। तो यहाँ पर कुछ सेंटेंस दिए गए हैं जिनमें हमें नाउन को पहचान कर उसे अंडरलाइन करना है। जैसे पहले एग्जाम्पल में हम देखते हैं my teacher visited on my birthday. तो यहाँ पर व्यक्ति कौन है? टीचर। तो टीचर एक नाउन है। इसी तरह से नेक्स्ट एग्जाम्पल में the chief minister will deliver a speech. तो चीफ मिनिस्टर नाउन है। इसी तरह से बाकी के सेंटेंस में आप नाउन पहचान कर उनको अंडरलाइन करेंगे। अब हम इसके आगे बढ़ते हैं कि नाउन कितनी तरह के होते हैं। बच्चों सबसे पहले होता है कॉमन नाउन। कॉमन नाउन क्या होता है? जब हम किसी एक ही तरह के पर्सन, एनिमल, प्लेस या चीज़ के बारे में आ, कोई वर्ड यूज़ करते हैं तो उसको हम कॉमन नाउन बोलते हैं। जैसे कि पोस्टमैन है। पोस्टमैन हमें क्या बताता है कि वो व्यक्ति जो कि पोस्ट लाता है, लेटर डिलीवर करता है, उसको हम पोस्टमैन बोलते हैं। तो इसमें कोई भी पोस्टमैन हो सकता है, ये सभी पोस्टमैन के लिए ये वर्ड आएगा। तो और वो व्यक्ति, वो नाम जो कि किसी एक पर्टिकुलर व्यक्ति के बारे में या चीज़ के बारे में बताता है। जैसे कि अगर हम किसी जगह की बात करें, अगर हम बोलें किसी बिल्डिंग का नाम, जैसे कि ताजमहल। ताजमहल क्या है? एक ही बिल्डिंग है, उसी बिल्डिंग को बता रहा है। और जैसे हम बोले कि प्लेस, प्लेस कोई भी प्लेस का नाम बोलें जैसे गार्डन, स्कूल, तो इससे क्या हो रहा है कि स्कूल हमें बता रहा है कि बहुत सारे स्कूल्स हैं, कोई भी स्कूल वो हो सकता है। तो इस तरह से जो वर्ड, जो नाउन किसी एक पर्टिकुलर पर्सन, जानवर, एनिमल, प्लेस के नाम बताते हैं उनको हम प्रॉपर नाउन बोलते हैं। और जो किसी एक ही तरह की चीज़ के नाम को बताते हैं उन्हें हम कॉमन नाउन बोलते हैं। इसी तरह से यहाँ पर कुछ कॉमन और प्रॉपर नाउन दिए गए हैं जिसके बारे में हम पढ़ते हैं। जैसे डॉक्टर, डॉक्टर क्या है? कॉमन नाउन है क्योंकि वो कोई भी डॉक्टर हो सकता है, जो इलाज करता है वो डॉक्टर। अगर हम किसी डॉक्टर का नाम बोल रहे हैं जैसे कि डॉक्टर राजीव मित्तल, तो ये एक प्रॉपर नाउन हो गया। इसी तरह से किसी बिल्डिंग, अगर हम वर्ड बिल्डिंग यूज़ कर रहे हैं तो बिल्डिंग से हमें पता है कोई किसी भी इमारत की हो सकती है। लेकिन अगर हम किसी बिल्डिंग का नाम बोल रहे हैं जैसे रेड फोर्ट, इंडिया गेट, कुतुब मीनार, तो ये प्रॉपर नाउन हो गया। इसी तरह से कोई भी बॉय अगर हम बोलते हैं तो कॉमन नाउन, और किसी भी बॉय का नाम अगर हम बोलते हैं वो प्रॉपर नाउन। इसी तरह से मोबाइल फ़ोन अगर हम बोलते हैं तो कोई भी मोबाइल फ़ोन, तो ये एक कॉमन नाउन हो गया। और अगर हम किसी मोबाइल, पर्टिकुलर मोबाइल की कंपनी का नाम बोलते हैं जैसे नोकिया, तो ये एक मोबाइल की कंपनी है, तो ये प्रॉपर नाउन हो गया। इसी तरह से बच्चों नेक्स्ट होता है कलेक्टिव नाउन। कलेक्टिव नाउन क्या होता है? जब हम एक ही तरह की पर्सन, प्लेस, एनिमल या चीज़ों को कलेक्ट करके किसी कॉमन वर्ड से बुलाते हैं। जैसे कि स्टूडेंट्स, एक क्लास ऑफ स्टूडेंट्स, जहाँ पर बहुत सारे बच्चे एक साथ पढ़ रहे होते हैं, एक साथ होते हैं, उन सबको हम क्या बोल सकते हैं? क्लास बोलते हैं। इसी तरह से कुछ और भी कलेक्टिव नाउन्स होते हैं हर एक चीज़ के, जैसे कि मेंबर्स, कई सारे मेंबर्स के ग्रुप को हमें एक नाम से बोलना हो तो हम क्या बोलेंगे? एक कमेटी ऑफ मेंबर्स। इसी तरह से बंडल ऑफ स्टिक्स, तार, तारे होते हैं बहुत सारे, उसे क्या बोलते हैं? Galaxy of stars, bouquet of flowers, pride of lions. तो जब हम एक चीज़ के ग्रुप की बात करते हैं और उसको किसी एक अलग नाम से बुलाते हैं तो उसको हम कलेक्टिव नाउन बोलते हैं। इसी तरह से ट्रैवलर्स जो होते हैं, यात्री, उनके ग्रुप को बोलते हैं कैरावैन। बुक्स जहाँ पर एक साथ बहुत सारी बुक्स होती हैं उनके ग्रुप को हम बोलते हैं लाइब्रेरी। इस तरह से अलग-अलग चीज़ों के कलेक्टिव नाउन्स होते हैं। नेक्स्ट होता है बच्चों मटेरियल नाउन। मटेरियल नाउन क्या होता है? हर एक चीज़ किसी ना किसी मटेरियल से बनी होती है, किसी मैटर से बनी होती है, उसको हम मटेरियल नाउन बोलते हैं। जैसे कोई भी चीज़ है, पे, बुक है, वो पेपर से, कागज़ से बनी है, फर्नीचर वुड से बना होता है, प्लास्टिक होती है, तो ये सब मटेरियल्स होते हैं, मटेरियल नाउन जिसको हम बोलते हैं। जैसे कि कौन कौन से मटेरियल नाउन होते हैं, जैसे कपड़ा किस चीज़ से भी हो सकता है, कॉटन है, सिल्क है, इसी तरह से वुड है, गोल्ड है, मिल्क है, ये सब चीज़ें मटेरियल नाउन है। इसके बाद नेक्स्ट होता है एब्स्ट्रैक्ट नाउन। एब्स्ट्रैक्ट नाउन क्या होता है? जैसे कोई भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जिनसे हमें किसी चीज़ों की, अब हम पढ़ेंगे बच्चों एब्स्ट्रैक्ट नाउन के बारे में। एब्स्ट्रैक्ट नाउन क्या होता है? कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जैसे कि क्वालिटी, एक्शन, फीलिंग, जिससे हमें, जिसको हम ना छू सकते हैं ना देख सकते हैं, ऐसी चीज़ों के जो नाम होते हैं उन्हें हम एब्स्ट्रैक्ट नाउन बोलते हैं। जैसे कि काइंडनेस है, ऑनेस्टी है, उड़ान है, फ्लाइट जिसको हम बोलते हैं, जर्नी है, ओल्ड एज है, एज बुढ़ापा, हम उसको ना हम छू नहीं सकते हैं, सिर्फ महसूस कर सकते हैं, देख, वो चीज़ों को हम उस तरह के वर्ड्स को एब्स्ट्रैक्ट नाउन बोलते हैं। इसके बाद नेक्स्ट होता है बच्चों, कुछ नाउन ऐसे होते हैं जिन्हें हम काउंट कर सकते हैं, गिन सकते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जिनको हम गिन नहीं सकते हैं। तो इस तरह से नाउन को हम दो हिस्सों में बांटते हैं, काउंटेबल नाउन जिनको गिन सकते हैं और अनकाउंटेबल नाउन जिनको हम नहीं गिन सकते हैं। काउंटेबल नाउन कौन से हो सकते हैं? जैसे कोई भी चीज़ है, कोई भी टॉफ़ी है, कोई भी बिस्किट्स हैं, कोई भी कॉइन्स हैं। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जैसे कोई मटेरियल है या कोई आ, कोई भी एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, उसको हम काउंट नहीं कर सकते हैं, तो वो सब हम अनकाउंटेबल नाउन के अंदर में आते हैं।
इसके बाद हम नाउन्स के नंबर के बारे में पढ़ते हैं। कोई भी चीज़ एक हो सकती है या एक से ज़्यादा होती है, तो उसको हम नंबर्स बोलते हैं। तो बच्चों जैसे जो कोई अगर हम एक चीज़ के बारे में बात कर रहे होते हैं उसको हम सिंगुलर नंबर या सिंगुलर नाउन बोलते हैं, और जब हम एक से ज़्यादा चीज़ों के बारे में बात कर रहे होते हैं उसको हम प्लूरल नाउन बोलते हैं। सिंगुलर नाउन में जैसे एक हमने फॉक्स, टीवी, आइसक्रीम, तो ये एक चीज़ की बात हुई, तो इसको हम सिंगुलर नंबर, और जब हम एक से ज़्यादा जैसे फॉक्सेस, टेलीविज़न्स, आइसक्रीम्स, उसको हम प्लूरल नंबर बोलते हैं। इसके बाद अब हम नाउन के जेंडर पढ़ते हैं। जैसे अब बच्चों आपने पढ़ा है कि जेंडर ज़्यादातर मेल या फीमेल होते हैं। नॉन लिविंग चीज़ें जो होती हैं उनके कोई जेंडर नहीं होते हैं। तो जेंडर मेनली चार तरह के होते हैं, जिससे हमें पता चलता है कि कोई चीज़ मेल या फीमेल किस कैटेगरी में आती है। तो बच्चों जो जेंडर वर्ड हमें मेल के बारे में बताते हैं, मेल एनिमल या पर्सन, उनको हम मैस्कुलिन जेंडर बोलते हैं, और जो फीमेल जेंडर के बारे में बताते हैं, किसी गर्ल के बारे में बताते हैं, उनको हम फेमिनिन जेंडर बोलते हैं। मेल जेंडर जैसे कि boy, dog, son, female gender जैसे मदर, डॉटर, गर्ल, इस तरह से। इसके बाद तीसरा जेंडर होता है कॉमन जेंडर। कुछ वर्ड ऐसे होते हैं बच्चों जिसमें हमें जेंडर स्पेसिफाई नहीं होता है, वो मेल भी हो सकता है, फीमेल भी हो सकता है। जैसे कि डॉक्टर, टीचर, मेल भी हो सकते हैं, फीमेल भी हो सकता है। कुक, बच्चा, चाइल्ड, वो मेल भी हो सकता है, फीमेल भी हो सकता है। तो ऐसे वर्ड जो कि मेल या फीमेल कुछ भी हो सकते हैं उसको हम कॉमन जेंडर बोलते हैं। नॉन लिविंग चीज़ें जो होती हैं बच्चों, जैसे कि कुर्सी है, मेज़ है, पेन है, टीवी है, कपड़े हैं, इनको हम न्यूट्रल जेंडर के अंतर्गत रखते हैं। तो इस तरह से चार तरह के जेंडर हुए, मेस्कुलिन, फेमिनिन, कॉमन जेंडर और न्यूट्रल जेंडर। इसके बाद अब हम जो हमने नाउन्स के टाइप्स के बारे में पढ़ा उसके कुछ एक्सरसाइज करते हैं बच्चों। जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन है, इसमें हमें नाउन्स को अंडरलाइन करना है। जैसे फर्स्ट सेंटेंस में this doctor saved my uncle's life, तो यहाँ पर डॉक्टर हो गया, लाइफ हो गया, तो ये नाउन हो गए। इसी तरह से नेक्स्ट सेंटेंस में हिमालयाज, माउंटेन सीरीज, तो ये नाउन हो गए। इसी तरह से बाकी के सेंटेंस के नाउन को आप पहचान कर अंडरलाइन कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में बच्चों यहाँ पर दो प्रॉपर नाउन लिखने हैं। कुछ कॉमन नाउन्स दिए गए हैं जिनके हमें प्रॉपर नाउन लिखने हैं। जैसे कोई भी बिल्डिंग, हम बिल्डिंग यहाँ पर कॉमन नाउन है, इसके दो कोई भी हम बिल्डिंग के नाम लिख सकते हैं, जैसे कि रेड फोर्ट और ताजमहल हम लिख सकते हैं। इसी तरह से कोई भी सिटी के हम नाम लिख सकते हैं, जैसे दिल्ली, मेरठ, इसी तरह से जब हम किसी पर्टिकुलर चीज़ का नाम लिखते हैं उसको हम प्रॉपर नाउन और जो कॉमन नाम लिखते हैं उसको हम कॉमन नाउन बोलते हैं। तो इस तरह से बाकी के एग्जाम्पल को भी, जैसे अब नेक्स्ट है यहाँ पर बॉय का नाम लिखना है तो हम किसी भी बॉय, दो बॉयज़ के नाम लिख सकते हैं, कंट्रीज़ के नाम लिख सकते हैं, क्रिकेटर कोई भी जैसे सचिन तेंदुलकर, राहुल द्रविड़, किसी भी का भी व्यक्ति का नाम लिख सकते हैं, जिससे हमें पर्टिकुलर चीज़ के बारे में पता चलता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें यहाँ पर कुछ फिल इन द ब्लैंक्स दिए गए हैं जिनको हमें कलेक्टिव नाउन से भरना है। जैसे कि ए डैश ऑफ जजेस डिसाइडेड द केस, तो जजेस के ग्रुप को हम क्या बोलते हैं बच्चों? Panel, a panel of जजेस। इसी तरह से a dash of players, a team of players, players के ग्रुप को हम टीम बोलते हैं। The guest brought a bunch of grapes, grapes के बहुत सारे ग्रेप्स को एक साथ बोलना होगा तो हम बंच ऑफ ग्रेप्स बोलते हैं। तो इसी तरह से बाकी के, अ, सेंटेंस को भी आप कंप्लीट कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में बच्चों हमें कुछ काउंटेबल और अनकाउंटेबल नाउन दिए गए हैं जिनमें हमें पहचान करके उनके आगे सी काउंटेबल नाउन के लिए और यू अनकाउंटेबल नाउन के लिए मार्क करना है। जैसे ब्रेवरी है, ब्रेवरी क्या है? अनकाउंटेबल नाउन है। फिजिक्स है, ये भी अनकाउंटेबल नाम, नाउन है। लेकिन म्यूजिशियन है, म्यूजिशियन क्या है? काउंट कर सकते हैं हम उसको, तो हम यहाँ पर सी लिखेंगे। या पीकॉक है, पीकॉक को हम काउंट कर सकते हैं तो सी लिखेंगे। हम राजा किंग को काउंट कर सकते हैं तो सी लिखेंगे। अब जैसे गुडनेस है, अनकाउंटेबल है, राइस है, अनकाउंटेबल है, तो इस तरह से हमें बाकी के वर्ड्स को भी पहचान कर काउंटेबल या अनकाउंटेबल नाउन मार्क करना है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें कुछ नाउन्स दिए गए हैं जिनके हमें नंबर्स चेंज करने हैं। अगर कोई सिंगुलर नाउन लिखा है तो उसको प्लूरल में कन्वर्ट करना है और प्लूरल नाउन लिखा है तो उसको सिंगुलर में कन्वर्ट करना है। जैसे यहाँ पर फर्स्ट वर्ड है डायरी, तो हमें एक सिंगुलर नाउन है तो इसको हमें प्लूरल में करना है तो हम क्या वर्ड हो जाएगा? डायरीज। तो इस तरह से उसका स्पेलिंग भी चेंज हो जाएगा। बॉय है तो बॉयज़। इसी तरह से लीफ है तो यहाँ पर लीव्स, गीज है तो यहाँ पर गूज। इसी तरह से स्टोरी है तो यहाँ पर स्टोरीज। इस तरह से हम नाउन के नंबर्स को चेंज कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में बच्चों हमें कुछ सेंटेंस दिए गए हैं जिनको हमें उनके नाउन के नंबर्स चे-, चेंज करके लिखने हैं। जैसे कि द लिटिल बॉय है तो हमें क्या लिखना है? लिटिल बॉयज़। अब वाज की जगह क्या हो जाएगा? वर, क्योंकि प्लूरल नाउन हो गया। Little boys were reading a princess sto-, were reading princess stories. तो स्पेलिंग क्या हो जाएगी? P R I N C E S के बाद हम अपोस्ट्रोफी लगाएंगे बच्चों। जब सिंगुलर नाउन को प्लूरल करके हमें उसका पोजीशन लिखना होता है तो उसके बाद में लिखते हैं प्रिंसेस स्टोरीज और ए को हम कट कर देंगे। तो सेंटेंस बन जाएगा little boys were reading princess stories. इसी तरह से नेक्स्ट होगा चाइल्ड की जगह क्या हो जाएगा, चिल्ड्रन। चिल्ड्रन वर, वाज की जगह वर हो जाएगा, प्लेइंग विद ए हटकर डायरीज, तो D I A R I E S. तो सेंटेंस क्या बनेगा, children were playing with diaries. इसी तरह से बाकी के सेंटेंस को हम नंबर्स चेंज करके कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में बच्चों हमें जेंडर्स बताना है कि जो वर्ड लिखा है वो मैस्कुलिन जेंडर है या फेमिनिन जेंडर है, और जो जेंडर दिया हुआ है उससे दूसरा जेंडर हमें लिखना है। जैसे यहाँ पर फर्स्ट वन है पोएट, तो ये मैस्कुलिन जेंडर है और इसको हमें अब फेमिनिन में चेंज करेंगे तो वर्ड हो जाएगा पोएटस। इसी तरह से मदर फीमेल जेंडर है, इसको चेंज करेंगे तो हो जाएगा फादर। इसी तरह से पीकॉक मेल जेंडर है, इसी इसका फीमेल जेंडर हो जाएगा पी हैन। इसी तरह से बाकी के वर्ड्स को भी आप जेंडर कन्वर्ट कर सकते हैं पहचान करके। इसके बाद बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें कुछ फिल इन द ब्लैंक्स दिए गए हैं जिनको कि हमें ब्रैकेट में दिए हुए जेंडर से अपोजिट जेंडर उसमें भरना है। जैसे ए लॉयनेस, लॉयन दिया है तो हमें क्या लिखना होगा, लॉयनेस। लॉयनेस अटैक्ड, ए हटाकर हमें क्या लिख, अटैक्ड ए, वहाँ पर वुमेन लिखा है तो हमें क्या लिखना होगा, ए मैन। इसी तरह से those man servants लिखा है तो हमें क्या लिखना होगा, वुमेन सर्वेंट्स, वुमेन सर्वेंट्स। इसी तरह से बाकी नेक्स्ट में ही ऑर्डर his सन का फीमेल क्या होगा, डॉटर। इसी तरह से बाकी के सेंटेंस को भी आप कंप्लीट कर सकते हैं। तो ये था बच्चों टाइप्स ऑफ नाउन और उनको किस तरह से यूज़ किया जाता है, नाउन्स के नंबर्स और जेंडर्स। I hope आपको समझ में आया होगा।